हाई, आयान अलाय स्टाइल में आप सब का स्वागत है, आज हम नेक्स्ट यूटोरल पे आ गए हैं, ये डिजाइन पाथ से 7 साल के बच्चों का केबल स्वेटर डिजाइन है, इस डिजाइन के पीछे के हिस्से में 90 फंदे डले हैं और आगे के दोनों हिस्सों में 45-45 फंद बहुत यूनीक दिखेगी, तो अगर आप इस डिजाइन को बनाने में इंट्रेस्टेड है तो प्लीज इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें, आब हम चलते हैं सीधा ट्यूटोरल पे, ये साम्पल हम आपको 26 फंदों में डालके दिखा रहे हैं, पहली सिलाई सीधी त इस तरह से हमने यहाँ पे 13 फंदे सीधे बुन लिये, इसके बाद उन आगे लाके 5 फंदे हम उल्टे बुन देंगे, इस तरह से 5 फंदे उल्टे बुनने के बाद स्क्रीन पे बहुत ध्यान से देखेगा, क्योंकि हमें अब डिजाइन डालनी हैं, तो अब हम उन पीछे जाके सबसे पहले दूसरे फंदे को पहले बुन देंगे, यानि कि हमने पहले और दूसरे फंदे को पहले सिलाई पर से उतारा, इसके बाद हमने पहले फंदे को वापस चड़ा लिया और दूसरे फंदे को सीधा बुन दिया, इसके बाद हम पहले तीसरे फंदे को बुने इसको भी हम plain सीधा बुन देंगे इसके से बाद हम वापिस पहले फनदे को बुनेगे इस तरह से मनें आपफ ही तीन फंदों पर केबल डाल दी इसके बाद हम उन आगे लाके 5 फनदे उल्टे बुन देंगे और इस तरह से आप देख सकते हो हमारी पहली सीधी सिलाई भी ओवर होती है इस सिलाई को कंफ्लीट करने के बाद हम आते हैं दूसरी उल्टी सिलाई पर इस सिलाई को उल्टी तरफ से प्लेन उल्टा बुनेंगे उल्टी सिलाई बुनते वक्त आपको ध्यान रखना होता है सिलाई का मुँ आपके अंदर की तरफ रहे एक बात का ध्यान दे हम जैसे आयाना लाइफस्टाइल पर आपको सारे knitting वीडियो सिखाते हैं वैसे ही हमने हमारा एक नया चैनल खोला है जिसमें हम आपको सारे embroidery designs सिखाएंगे basic steps of embroidery से लेके advanced embroidery designs हम आपको उस चैनल पर बना के दिखाएंगे जिस तरह से आपने हमें आयाना लाइफस्टाइल में support किया है प्लीज हमारे उस चैनल को भी support करें उसे subscribe करके उस चैनल का link नीचे description box में उपर ही उपर है और इस तरह से दूसरी सिलाई complete करके अब हम आते हैं तीसरी सीधी सिलाई पर इस सिलाई में शुरू के 13 फंदे हम सीधे बुनेंगे इस तरह से 13 फंदे सीधे बुनने के बाद हम उन आगे लाएंगे और 5 फंदे उल्टे बुनेंगे और इस तरह से 5 फंदे उल्टे बुनने के बाद हम उन पीछे ले जाके 3 फंदे सीधे बुनेंगे और इसके बाद उन आगे लाके 5 फंदे उल्टे बुनेंगे इसके बाद चौती सिलाई आपको वापिस दूसरी सिलाई के जैसे उल्टी तरफ से उल्टी बुननी होगी, अब हम आते हैं पाचवी सीधी सिलाई पर, इस सिलाई में शुरू के तेरा फंदे हम सीधे बुनेंगे, ध्यान दें अगर आपको पहली सिलाई में केबल डालने में कोई प्रॉब्लम या कन्फूजन हुआ है, तो आप पाचवी सिल लीजे, क्योंकि इसमें भी हमें केबल को डालना होगा, इस तरह से तेरा फंदे सीधे बुनने के बाद हम उन आगे लाएंगे, और पाच फंदे उल्टे बुनेंगे, और इस तरह से पाच फंदे उल्टे बुनने के बाद हम उन पीछे ले जाएंगे, और तीन फंदों प पहले को वापस चड़ा लेंगे और दूसरे फंदे को सीधा बुन देंगे इस तरह से हमने दूसरे फंदे को पहले बुन लिया इसके बाद ध्यान दीजिए जो तीसरा फंदा है इसे भी हम पीछे से सीधा बुन देंगे फिर इसके बाद हम पहले फंदे को सीधा बुनेंग और इसके बाद हम इन दो नोयाने की पहले और तीसरे फंदे को सिलाई पर से उतार देंगे फिर उन आगे लाके पाच फंदे उल्टे बुन देंगे इसके बाद ध्यान दीजिए छटी सिलाई दूसरी के जैसे, साथवी तीसरी के जैसे और आठवी सिलाई वापस दूसरी के जैसे और आठ सिलाई में जाके हमारा आज का डिजाइन ओवर हो जाएगा इस सैंपल के कम्पलीट होने के बाद का लोकाब देख सकते हो बनने के बाद इस तरह से आएगा इसके बाद नवी सिलाई आपको वापस पहली सिलाई के जैसे बनानी होगी और इसी तरह से इनी स्टेप्स को रिपीट करते हुए आपको आपके पूरे डिजाइन को कम्प्लीट करना होगा तो यही पर हमारा आज का ट्यूटोरल ओवर होता है I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेर करें, कमेंट करें और अगर चानल को फॉर्स टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें Thank you so much for watching, stay tuned and bye!